Hello parents, welcome to Growskills. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Hindi worksheet of class UKG, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं दो वर्णों वाले शब्द। बच्चों को दो वर्णों वाले शब्द सिखाने के लिए हम चित्र की मदद से करा सकते हैं, इमला बोलकर करा सकते हैं, और भी बहुत कुछ है इसमें। तो मैं आज की वीडियो में ये सब बताने वाली हूँ। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, चित्र देखकर मिलान कीजिए। यहाँ पर मैंने चित्र बनाए हैं और उसकी तरफ दूसरी तरफ मैंने इनके शब्द लिख दिए हैं। जैसे यहाँ पे फल बना हुआ है तो फल को बच्चे को मैच करना है, फैल है फल। उसके बाद ये क्या बना हुआ है, मग, तो मग से मैच करेंगे मग। ये क्या है, टब, टैब है टब। उसके बाद बैस है बस, हैल है हल, जल है जल, नल है नल। इस तरीके से। उसके बाद आता है अक्षरों को जोड़कर लिखो। यहाँ पर मैंने अक्षर लिखे हुए हैं, बीच में प्लस लगाया हुआ है, इसका मतलब है हम इन्हें जोड़ेंगे। क ब कब, एक साथ लिखेंगे तो ये हमारा शब्द बन गया। जय प्लस ग क्या बन गया, जग। है प्लस मैं, हम। कैल कल, खैत खत। बच्चों को जोड़कर और फिर उसको बोलकर आप सिखा सकते हैं। उसके बाद खाली स्थान भरो। यहाँ पे बै लिखा हुआ है तो हमें कोई अक्षर लिखना है, जैसे बै से बस, फैल फल, मैंने मन, गैज गज, तैने तन। इस तरीके से आप कोई भी अक्षर देकर उन्हें खाली स्थान करवा सकते हैं। उसके बाद आता है असमान शब्द पर गोला लगाओ। असमान का मतलब होता है जहाँ पर एक जैसी आवाज़ आती है उसको हम समान शब्द बोलते हैं या एक तुक वाले। और जो असमान होता है उसमें क्या होता है, अलग-अलग अक्षर की आवाज़ आती है। तो हम इसमें देख के समझेंगे इसको। जैसे नम, कम, हम, जम। तो आप देख रहे हैं इसमें म म म म, सब में म की आवाज़ है, बट लास्ट वाला क्या है, जग। लास्ट में क्या है, ग। तो ये बिल्कुल अलग हो गया इन सबसे। तो इसको हम क्या बोलेंगे, असमान। तो इस पर गोला लगाएंगे। ऐसे यहाँ पर जल, कल, कब, ये कब हो गया, हल, नल, तो ये सबसे अलग है, इस पे गोला लगाएंगे। उसके बाद मग, जग, नग, गम, भग, तो गम सबसे अलग है। तो इस तरीके से बच्चों को आप बुलवा कर प्रैक्टिस करवा सकते हैं। उसके बाद आता है चित्र देखकर शब्द लिखिए। यहाँ पर कुछ चित्र बने हुए हैं, हमें इनको पहचानना है। जैसे ये क्या बना हुआ है, इंग्लिश में टेन बोलते हैं, हिंदी में दस।
इसको हम हाथी बोलते हैं, बट यहाँ पे हमें दो अक्षर का लिखना है तो हम इसको गज लिखेंगे। गज। ये क्या है? नथ। इस पे कुछ लिखा हुआ है, ये क्या है? खत। ये जग और ये कप। इस तरीके से। नेक्स्ट आता है, वाक्य पूरा करो। यहाँ पर हमें वाक्य पूरे करने हैं। जैसे यहाँ पे डैश चल तो बच्चों को यहाँ से चूज़ करना है, घर चल या कर चल। घर चल, यहाँ पे घर लिख देंगे। उसके बाद डैश पढ़, लत और खत। खत। डैश मत कर, कट या हट। हट मत कर। डैश चख, नल और फल। फल। फल चख। डैश भर, टब या जब। टब। इस तरीके से। नेक्स्ट आता है, बच्चों को इमला करवाएँ। अब यहाँ पर मैंने कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए हैं वाक्य कि आप क्या कर सकते हैं, आप कोई भी किताब लेकर इस तरीके से वाक्य दे सकते हैं बच्चों को। मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे दिया हुआ है, जैसे दो अक्षरों वाले लव, उठ, फल, चख, घर पर, चल कर, भजल, भर। सो पेरेंट्स, मैंने इस तरह से जो सेंटेंसेस बनाए हैं, आप भी बच्चों को घर पे किताब में से वाक्य दे सकते हैं या अपनी तरफ से भी दे सकते हैं। दो दो अक्षरों वाले शब्द आप बच्चों को इस तरह से प्रैक्टिस करवा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।